Hey guys welcome back my channel educational rkpoint. तो चलिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कुछ पीडीएफ। तो मैं आपको इस पीडीएफ में दिख रहा है government college, यानी कि पिछले साल government college की कितनी कट ऑफ थी, कैसे लिस्ट निकाली गई, वो हम देखते हैं। आपको मैं प्राइवेट कॉलेज का भी बता दूंगी, सेमी गवर्नमेंट का भी बता दूंगी, लेकिन सबसे पहले हम government college की बात करते हैं कि आपके कैसे कैसे आएंगे। ज़रूरी नहीं है कि ये आपका डाटा इस साल भी मैच हो, बस एक आपको एजम्पशंस मिल जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कुछ नहीं करो, बस इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो एंड घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर क्लिक कर दो। पुराने हो तो बस लाइक एंड शेयर करो, इतना ही काफ़ी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको दिख रहा होगा आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के अंतर्गत government women's college Gardanibagh Patna आता है, जो कि government college है, लेकिन इसकी फीस प्राइवेट कॉलेज की तरह है। इसमें मैं आपको बता दूं तो जिन लोगों का जनरल है, मैंने आपको कैटेगरी रैंक और सीएमएल रैंक दोनों बताया था, तो तेरह सौ तिरासी से लेकर और कैटेगरी रैंक में चार सौ बिरासी तक है, तो इन लोगों का एडमिशन हो गया था। फिर हम देखते हैं ईबीसी कैटेगरी में कितना है, तो सीएमएल है, फिर नेक्स्ट है कैट तो फिर एससी का कैटेगरी आप देख सकते हो। ये देखो, आपको उस दिन तो पीडीएफ में नहीं दिख रही थी, लेकिन आज मैं आपको दिखा देती हूँ पूरी तरीके से पीडीएफ में। तो ईडब्ल्यूएस का इतना। अब हम किस कॉलेज की बात करेंगे, तो अब हम कॉलेज की बात करें कॉलेज ऑफ टीचर एजुकेशन, जो कि प्राइवेट सरकारी है, सारे का सारा आपका government college का है। तो ये भी सरकारी है, सीईटी सहरसा का है, लेकिन इसका तो मंडल यूनिवर्सिटी है, जिसके अंदर department of education BN Mandal university आता है। ये टेलीग्राम पर ये पीडीएफ उपलब्ध है, देख लीजिएगा। एमएलटी सहरसा कॉलेज है, फिर रमेश शाह है, चंद्र नारायण है, इसी तरीके से बीएमए कॉलेज है जो आर्यभट्ट यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है। वो सारे के सारे जो भी सरकारी कॉलेज है, यहाँ पे देखिए government college ऑलरेडी लिखा रहता है। ये क्या है, government college, तो ये ऑलरेडी आपका लिखा रहेगा। तो एक आपको एक एंगल लग सकता है कि हाँ कितनी लिस्ट आती है, क्या कट ऑफ जाता है। ये पीडीएफ हम आपको अभी ही लगा देती हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए government college सिटी सहरसा का है तो वो कितना गया था, पटना का है तो वो कितना गया था, जो आर्यभट्ट यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है। जो पीपीयू के अंतर्गत आता है वो तीन ही है, एक पटना कॉलेज है जो बॉयज लोगों का है, एक वोमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज है वो गर्ल्स का है। तो यही दो कॉलेज है जो गवर्नमेंट है जिसमें दो सौ सीटें हैं। हंड्रेड सीटें बॉयज़ के लिए होती हैं और हंड्रेड सीटें गर्ल्स के लिए होती हैं, और दोनों कोएड नहीं है, दोनों अलग अलग हैं। बाकी ये कॉलेज है, आपने देख लीजिएगा, आपका जो भी रैंक आएगा तो इससे आपको अनुमान लग जाएगा कि हाँ पिछले साल एक सौ पाँच कट ऑफ गया था सबसे हाईएस्ट, तो इस साल फिलहाल कट ऑफ आने का वेट है, देख लीजिए कितना होगा। तो उस हिसाब से आपको कैटेगरी रैंक निकलेंगे, आपके सीएमएल रैंक निकलेंगे, उस हिसाब से आप भरोगे। सबसे ज़्यादा तो आपको लगेगा government college और टीचर एजुकेशन का। ये देखो कैटेगरी रैंक जिसका चार आया होगा ना, उसी लोगों का लिया होगा, वरना छः सौ तेईस इसका इनका सीएमएल रैंक होगा और चार, यानी कि समझ सकते हैं कि सौ नंबर के आसपास इनका रहा होगा तो ही इनको मिला होगा, वरना नहीं।
तो इस तरीके से आपको एजम्पशंस लग गया, एजम्पशन जो भी लगा है। कैटेगरी रैंक मतलब समझते हो ना, आपकी अपनी कैटेगरी में आपका चौथा रैंक है, यानी कि आपसे ऊपर बस तीन ही व्यक्ति हैं और बाकी जो है सो सारे के सारे नीचे हैं। और सीएमएल रैंक मतलब आपसे ऊपर 622 लोग हैं। यहाँ पे इसका मतलब समझिए, आपसे ऊपर क्या है तो आपसे ऊपर 622 लोग हैं और कैटेगरी में आपसे ऊपर मात्र तीन लोग हैं। तो अब इस चीज़ का कन्फ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा वो आपको निकल जाएगा। इसकी पीडीएफ मैं डाल देती हूँ, तो एक बार अगर आप विजिट करना चाहते हैं तो विजिट कर लीजिए। Thank you for watching us. I hope so कि ये आपको इस वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिला हो। Thank you.